हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Love Gold Rupa Rani. चलिए आज मैं आप लोगों के लिए लिपस्टिक का कॉम्बो क्या लाई हूँ। आज है Black कलर की लिप लाइनर और साथ में है ये न्यूड लिपस्टिक, और इसके साथ पहली बार मैं ये वीडियो बना रही हूँ ओम्ब्रे लिपस्टिक की, तो प्लीज़ पूरी वीडियो देख करके जाइएगा, ठीक है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन क्या कलर आता है वैसे तो आपने थंबनेल में देख लिया है, लेकिन फिर भी मैं बताना चाहूँगी कि इसको आज मैं स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए, आप देखिए। अच्छा, मुझे एक बात और पूछनी है, ये मेरे जी लिप्स है ना, ये ड्राई क्यों नहीं दिखते आपको कभी पता है? क्योंकि मैं एनी टाइम लिप बाम लगाते रहती हूँ। अभी मैं लिप बाम सुबह से दो तीन बार लगा चुकी हूँ और फिर ये लिप बाम मैं फिर अभी लगा रही हूँ, क्योंकि आपको जो दिखाना है कि हाँ मैंने लिप बाम लगाया है तभी मैं लिपस्टिक लगाऊंगी। अब ये जो गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, पसीने से बाल ही चिपक जाते हैं। ये देखिए किधर के बाल हैं मुझे समझ में भी नहीं आ रहे थे, इधर के हैं या उधर के। तो आज मैंने ये वाला लुक क्रिएट किया है, आप लोग देखिए। यहाँ पे मैंने ना अपने लहंगे का ब्लाउज़ <laughs> पहन रखा है और इसके साथ मैंने ये वाली पिंक कलर की साड़ी वेयर की है। हाँ, बता दूँ कि जो मेरा लहंगा है, लहंगे के साथ मेरा जो आ, मतलब दुपट्टा था ना पिंक ही था, तो मैं सोची क्यों ना इसके साथ पिंक वाला ही करूँ। और इसका ब्लाउज़ काफ़ी ज़्यादा बैकलेस है, पीछे में बो डिज़ाइन है और स्लीव्स आप देख सकते हैं कि ऑर्गेंजा फैब्रिक में इस तरह से है, फ्रिल वाला, ठीक ठीक है। और इसमें ना पाइप लगा हुआ है, जिसकी वजह से ये जो ब्लाउज़ है काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा था, तो मुझे बहुत ही पसंद आया। आप लोगों को कैसा लग रहा है ये ब्लाउज़, आप लोग बताओ। और यहाँ पे मैंने सोचा ना कि नहीं, मैं कुछ इंडियन टाइप से इयरिंग्स नहीं पहनने वाली हूँ, थोड़ा सा वेस्टर्न लुक जैसा करने वाली हूँ, तो मैंने ये वाला इयरिंग्स पहन रखा। और मैंने मेकअप किया है जो आप ज़्यादातर मेरी मेकअप वाले वीडियो में देखे होंगे। और आइज़ मेकअप थोड़ा सा अलग है, न्यूड जैसा, थोड़ा हल्का फुल्का, और स्मोकी आइज़ करने की कोशिश करी है मैंने, हल्का सा, बहुत ज़्यादा डीपली वाला स्मोकी नहीं है। और यहाँ पे मैंने लगाना शुरू कर दिया है। देखिए जब भी आ, इस तरह से लिपस्टिक मैं लगाई हूँ, पहले जब शुरुआत मैंने की थी, मैं आपको बता रही हूँ, जो लोग मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं ना, प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, मेरी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। एक बात आपको पहले बता दे रही हूँ, यहाँ पे जो मैं काजल लगा रही हूँ लिप लाइनर का यूज़ हो रहा है, ठीक है। अब आप लोग भी अपने मन में सोच रहे हो चलो मेरे पास भी है काजल, मैं भी लगा लूँ, तो एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपकी काजल नई नई है और आप डायरेक्ट लिपस्टिक लगाने से पहले ये काजल आप लिप लाइन कर रहे हो, तो एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जो आपका लिप बाम है वो लगाना बहुत ज़रूरी है। लिप बाम, वैसलीन, ताकि जो आपका लिप्स है ना वो सॉफ्ट हो जाए और जब आप उस पर ये जो काजल है वो ड्रॉ करे तो वो मतलब ना आसानी से ड्रॉ हो जाए, स्लिपी जैसा, मतलब स्लिप करे एकदम, ऐसे ना एकदम फिसलने जैसा वो हो, ऐसा आपको करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका काजल टूट जाएगा। मैंने पहली दफ़ा में दो तीन काजल तोड़ दिए हैं। अब देखो मेरी जो काजल है मैं माईग्लेम से हमेशा मंगवाती हूँ, कुछ ऑफर्स में मुझे मिल जाते हैं तो मुझे उतना दुख नहीं होता, लेकिन फिर भी दुख होता है, ऐसा नहीं है। अब मैं इस काजल से देख सकते हैं कि अंदर की तरफ मैंने लाइनिंग करी है ताकि लिप्स जो है ना वो पाउटी बने अच्छा सा। अब यहाँ पे देखिए काला काला लगाने के बाद तो मुझे चुड़ैल जैसा ही फीलिंग आ रहा था, लग रहा था कि हाँ खूंखार सा चुड़ैल कोई <laughs> मुझे ये लग रहा था।
चलिए अब मैं यहाँ पे तो <laughs> ये लगा ली हूँ, अजीब सा लग रहा था मुझे <laughs> मेरा लिप्स ही। तो काजल तो मैंने ड्रॉ कर लिया है। देखिए काजल लगाने वाला जो मतलब नेगेटिव चीज़ था वो मैं आपको बता दी, ध्यान दीजिएगा नहीं तो आपका काजल टूट जाएगा। <laughs> मैंने काफ़ी सारे काजल तोड़े हैं। अब मैं यहाँ पे लिपस्टिक ले रही हूँ। ये लिपस्टिक है माइग्लेम लिक्विड लिट मैट लिपस्टिक और ये काफ़ी ज़्यादा मतलब ऐसा कलर है ना, मैं क्या बताऊँ इसके बारे में, बहुत ही अच्छा कलर है, nude color है, इसको nude color बोलेंगे। और इसका मेन कलर और क्या बोल सकते हैं, ईटा। आपने घर बनने वाला जो ईटा देखा है ना, वो वही वाला ये कलर है। इसको आप दिन में भी लगाइए, रात में भी लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। फेयर स्किन वाले या फिर मीडियम स्किन वाले या dusky skin टोन वाले भी लगा लेते हैं ना, दिन में या रात में, कोई भी दिक्कत नहीं है। इतना अच्छा लगता है ना, इतना अच्छा लगता है, मतलब एकदम <laughs> मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, जो भी कहूँ मुझे बोलने नहीं आ रहा है, लेकिन लुक वाइज बहुत अच्छा फेस लगने लगता है। मैं खुद ही सांवली हूँ, ठीक है, और ऐसे कलर्स लगा लेती हूँ ना तो मेरा स्किन है, लगता है कि थोड़ा सा दब गया है, लेकिन आपको पता है चेहरे की रंगत गोरे से या फिर सांवले से कुछ नहीं होता है। जितना चेहरा सांवला सलोना चेहरा लगता है ना, उतना कोई नहीं लग सकता है। यहाँ पे मैंने कैसे लिपस्टिक लगाई है आपको बता दूँ, जब भी लिपस्टिक निकालना है ब्रश से, एक्स्ट्रा लिपस्टिक मैं निकाल देती हूँ, क्योंकि अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा लिपस्टिक रहा तो वो भारी भारी सा फील होता है, लगेगा कि अरे लिप्स बहुत भारी सा, ड्राई ड्राई और, और ऐसे भारी भारी ऐसे खींचा खींचा सा लगता है। बहुत कम क्वांटिटी में लिपस्टिक लगानी है, निकालनी ही बहुत कम है, उसके बाद लगानी भी बहुत कम है, तो वही काम मैं कर रही हूँ। अब जो मैंने Black कलर का जो लाइनिंग करी थी काजल से, उसको छिपा देना है, उस वो दिखना नहीं चाहिए, उसको आपको छिपाना है। अगर आप छिपा दिए ना पूरा लिपस्टिक लगा के, जैसे ही लिपस्टिक आपका ड्राई होगा वो विजिबल होने लगेगा, मतलब कि दिखने लगेगा आपका लाइनिंग, हल्का हल्का सा दिखेगा, बहुत ज़्यादा नहीं दिखेगा। ऐसा लगेगा ना कि हाँ ओम्ब्रे वाला एकदम लुक आएगा दूर से। अभी तो ये मेरा अभी सूखा नहीं है, अभी सूखने वाला है, तो जहाँ जहाँ पे दिक्कत लग रही थी मैंने वहाँ पे क्लियर कर लिया, उसको ठीक कर लिया। अब आप देखो, क्या आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने बहुत ही भड़कीला कलर लगाया है? नहीं ना। अब अगर मैं हंस दी ना तो मेरा लिपस्टिक सारा दांत में लग जाएगा, इसलिए ये उपाय मैं हमेशा करती हूँ, एक्स्ट्रा लिपस्टिक इस तरह से निकाल लेती हूँ। तो इस तरह से आप भी निकाल सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप लिपस्टिक को ही मुंह के अंदर डालें, आप चाहे तो दो उंगलियां भी डाल सकते हैं। ए, एक उंगली से नहीं होगा, आपको दो उंगली तो डालना ही डालना होगा। जितना बड़ा मुंह उतना ज़्यादा उंगली। <laughs> किसी का मुंह छोटा है तो एक उंगली डालें, किसी का मुंह बड़ा है तो दो तीन ऐसे डाल सकते हैं। मैं इससे भी काम चला लेती हूँ। तो अब मैं डाल करके एक्स्ट्रा लिपस्टिक निकाल ली। अभी मैं हंसूँगी नहीं ज़्यादा, अगर ज़्यादा हंसी तो लिपस्टिक जो है ना लिप्स के अंदर जो थोड़ा थोड़ा लगे होते हैं, मतलब अंदर की तरफ, वो दांत में से जा कर के लग जाते हैं। मेरे दांत वैसे भी वैम्पायर की तरह हैं। मेरे हस्बैंड हमेशा बोलते हैं कि तुम्हारे दांत एकदम वैम्पायर की तरह है। <laughs> वैम्पायर मतलब क्या होता है? खूंखार, जिसके दांत ऐसे निकले होते हैं। वैम्पायर लोग ना सबसे पहले ऐसे मुस्कान लिए रहेंगे, उसके बाद जा कर के गर्दन में ऐसे काट काटते हैं कि खून ही निकाल लेते हैं वैम्पायर। <laughs> तो वो नुकीले नुकीले दांत जो दिखते हैं ना, बस इसी वजह से बोलते हैं ना कि तुम्हारे दोनों तरफ ऊपर के जो दोनों तरफ के दांत हैं ना वो ऐसे एकदम नुकीले हैं, तो तुम्हारे दांत मतलब तुम्हारे दांत वैम्पायर की तरह है। <laughs> जो भी हो, आज मेरी जो लिपस्टिक है वो मेरी ज़्यादा दांत में नहीं लगी है, लेकिन इधर साइड में थोड़ी सी लग जाती है। देखिए मैं दिखाती हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ी सी मतलब लग जाती है, क्यों ना कि यहाँ पे मेरा थोड़ा सा दांत उठा हुआ है इसलिए। तो सबका देखिए अपना अपना फेस है, अपना अपना दांत है, किसी का मतलब बराबर है, किसी का ऊंचा नीचा है, तो मेरा थोड़ा सा ऊंचा नीचा है। बचपन में बहुत चाटती थी, मतलब बचपन में जब दांत निकलने को होता था ना, आपने अक्सर देखा होगा कि जीभ से ऐसे बाहर की तरफ चाटते रहते थे बच्चे, चाटते रहते थे। वैसे मैं भी बहुत चाटती थी, मुझे याद है। कभी बाहर से मतलब अंदर से बाहर की तरफ धक्का देना, जिससे दांत ना बाहर की तरफ निकल जाते थे। और ये भी कहा जाता है ना कि जब दांत टूटते हैं तो दांत को ना ऐसे दूब घास जहाँ रहता है ना वहाँ पे मिट्टी में गाड़ा जाता है, इससे ना दांत सुंदर सुंदर एकदम सुंदर साइज़ में निकलते हैं। और अगर उस दांत को ना ऐसे छप्पर पे, पहले तो गांव में क्या घर था, छप्पर वाला था, तो उस पर डाल देते थे ना तो दांत बड़े बड़े निकलते थे, ऐसा लोगों का कहना था। मैंने कहाँ डाला है ये तो मुझे नहीं याद है, लेकिन कुछ मैंने शायद धूप में डाले होंगे और कुछ मैंने शायद खड़े कर दिए होंगे, इसलिए <laughs> मेरे दांत खड़े रह गए। वैसे आपको लिपस्टिक की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ आप लोग बताइएगा। और इसका जो बैक क्लोजअप लुक लुक अगर आपको देखना है तो वो लेवल टू वाले लोगों के लिए मैंने बनाया है क्लोज़अप वीडियो, ठीक है। ये वीडियो आपको अगर पसंद आई हो तो आप इसको लाइक, शेयर और चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ ज़्यादा पे करना पड़ेगा।